तो चलिए शुरू करते हैं बिग बॉस 16 का एपिसोड नंबर 6। वेकअप अलार्म के बजते ही सभी घर वाले बिग बॉस एंथम गाते हैं तो वहीं अब्दू की आज नींद पूरी होती नहीं नजर आई। वही दिखाई देती है अब्दू, साजिद और एमसी स्टैन की तिगड़ी, जहां साजिद अब्दू को कहते हैं कि कल तुम्हारी बिग बॉस के घर में शादी होने वाली है। इस बात पर अब्दू बहुत खुश होते हैं और कहते हैं, अगर कल मेरी शादी नहीं हुई तो मैं तुम्हें पंच मारूंगा, बच के रहना। वहीं टीना, गौतम और अंकित अब्दू का सोने का जूता उससे लेते हुए नजर आते हैं, जो कि प्योर 24 कैरेट का था। इसके बाद अब्दू पूल में मछली की तरह तैरते हुए नजर आते हैं। वहीं गौतम किचन में सौंदर्या के साथ फ्लर्ट करते हुए नजर आए, जहां गौतम कहते हैं कि तुम्हारे पापा साइंटिस्ट है क्या? सौंदर्या कहती है नहीं। तो गौतम कहते हैं तो फिर उन्होंने इतना अच्छा बॉम्ब कैसे बना लिया? इनडायरेक्टली वो सौंदर्या को बॉम्ब कह रहे थे। इसके बाद फोन की घंटी बजती है और बिग बॉस कैप्टन निमरत को कहते हैं कि यू आर फायर, मतलब कैप्टनसी से बर्खास्त, और उन्हें कन्फेशन रूम में बुलाकर सभी घर वालों को लिविंग एरिया में इकट्ठा होने के लिए कहते हैं। कन्फेशन रूम में बिग बॉस निमरत से कहते हैं कि चूंकि आप घर की पहली कैप्टन हैं, इसलिए आपको एक आखिरी मौका दिया जाता है अपनी कैप्टनसी बचाने का। गार्डन एरिया में रखे बॉन्ग को घर वालों में से जिसने भी जाकर पहले बजा दिया वो आपके साथ एक मुकाबला करेगा, जिसमें आप दोनों को अपने सिर में टब रखकर उसे बैलेंस करना होगा और घर वाले उस टब में कुछ भी डाल सकते हैं। क्योंकि शालीन सबसे पहले उठकर भागते हैं और बोंग बजा देते हैं, इसलिए शालीन और निमरत के बीच मुकाबला होता है, जहां शिव द्वारा शालीन के टब में भारी डंबल डालने से शालीन हार जाते हैं और निमरत दोबारा घर की कैप्टन बन जाती है। वहीं शालीन और शिव के बीच टास्क को लेकर बात चल रही थी, तब सुंबुल बीच में बोलती है कि शिव तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था, तुम्हें भारी डंबल उसके टब में नहीं डालने चाहिए थे। शिव उन्हें कहते हैं कि ये हम दोनों के बीच की बात है, आप इसमें बीच में मत पड़िए। इस बात पर सुंबुल वहां से उठकर रूम में चली जाती है और रोने लगती है। शालीन जाकर उन्हें चुप करवाते हैं तो वो कहती हैं कि सब मुझे बस छोटी बच्ची की तरह ट्रीट करते हैं, मुझे घर जाना है। शालीन उसे समझाते हैं और फिर वो रोना बंद कर देती है। इसके बाद अर्चना और सौंदर्या के बीच झगड़ा होता हुआ दिखाई देता है, क्योंकि अर्चना के अकॉर्डिंग सौंदर्या ने टास्क में कांच का एक बॉल रखा जो कि टूट गया, जो कि बिग बॉस की प्रॉपर्टी थी। इस झगड़े में लगे हाथ टीना भी सौंदर्य के साथ देते हुए अर्चना से लड़ती हुई दिखाई देती है। इसके बाद टीना शालीन से माफ़ी मांगते हुए नजर आती हैं, क्योंकि टास्क के समय टीना शालीन का सपोर्ट करने के लिए वहां मौजूद नहीं थी और टास्क जल्दी ही फिनिश हो जाता है। इसके बाद मान्या द्वारा टास्क में अर्चना का सिलबट्टा इस्तेमाल करने पर अर्चना गुस्सा हो जाती है और वो सभी घर वालों को आगे से उसके सिलबट्टे को हाथ ना लगाने की चेतावनी दे डालती है। इसके बाद बिग बॉस गोरी नागोरी को नॉमिनेशन से बचने का एक मौका देते हैं, जहां उन्हें एक डांस परफॉर्मेंस करनी थी। अगर उनके साथ अन्य नॉमिनेटेड सदस्य भी डांस करते हैं तो वो ये टास्क जीत जाएगी और विशेष अधिकार का इस्तेमाल करते हुए वे सेफ हो जाएंगी, और यदि वो नॉमिनेटेड सदस्यों को अपने साथ डांस करने के लिए राज़ी नहीं कर पाती तो वो ये टास्क हार जाएगी। उसके बाद सभी नॉमिनेटेड सदस्य आपसी सहमति से एक सदस्य को सेव कर सकते हैं। इस बात पर शालीन गौतम के सपोर्ट में सभी नॉमिनेटेड सदस्यों को गौतम का सपोर्ट करने के लिए मनाते हुए नज़र आते हैं। खैर, गौरी ने अपनी परफॉर्मेंस दी जहाँ पाँचों नॉमिनेटेड सदस्य उनके साथ डांस करते हुए नज़र आए और वो ये टास्क जीत जाती है और अपने आप को सुरक्षित कर लेती है। वहीं टीना निमृत से ये कहते हुए नज़र आती है कि मेरी और शालीन की लड़ाई हो सकती है, लेकिन हम फिर से एक हो जाएँगे। इसके बाद निमरत गौतम को कहते नज़र आई कि प्रियंका और अंकित एक साथ खाना खाने की वजह से बहुत ज़्यादा खाना एक साथ ले लेते हैं, जो कि गलत बात है। वही क्यूट अब्दू गौतम के साथ मिलकर सौंदर्य के साथ फ्लर्ट करते हुए नज़र आए। इसके बाद एमसी स्टैन ने अब्दू को कहा कि वे घर जाना चाहते हैं। इस पर अब्दू ने कहा कि बिग बॉस ने हमें मौका दिया है और हमें अपने आप को प्रूव करना चाहिए। लाइफ कभी सैड होती है तो कभी हैप्पी, हमें हार नहीं माननी चाहिए। वहीं टीना शालीन को ये कहते हुए नज़र आई कि मैं सजिता के साथ बैठने में अनकंफर्टेबल हूँ, इसलिए मैं अभी बात नहीं कर सकती। एपिसोड के एंड में गौतम, शालीन और सौंदर्या कैप्टन निमरत के साथ टीना को लेकर डिस्कशन करते हुए नज़र आए। तो ये था बिग बॉस 16 का एपिसोड नंबर 6 का क्विक रिव्यू। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए देखते रहिएगा CINEMA WINEMA.